Hello guys, hope you are all fine. So आज हम जो हमने ECOLOGY & Biodiversity जो टॉपिक कवर कर रहे थे जीके पोर्शन में से, तो उसके पार्ट टू हमने अपलोड कर दिए हैं। तो पार्ट थर्ड में आज Biodiversity जो टॉपिक होगा उसको कवर करेंगे और एक दो और वीडियोस आएंगे तो ये टॉपिक हमारा कंप्लीट हो जाएगा। तो ये जो पोर्शन है हमारे पास ECOLOGY & Biodiversity, ये आपको जो भी SSB के एग्जाम्स हैं जहाँ के जीके में ये चीज़ मेंशन है वहाँ पे, चाहे वो एसआई फाइनेंस का है या फिर Supervisor पोस्ट का है, FORESTER का है या बाकी जो एग्जाम्स हैं PATWARI का है, वहाँ पे ये टॉपिक आपको मेंशन है। Biology, Biodiversity, ECOLOGY & Biodiversity बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। यहाँ से क्वेश्चन डायरेक्ट पूछते हैं। जैसे आपको एक सिंपल सा क्वेश्चन उन्होंने पूछा था फा के एग्जाम में, फूड चेन पे पूछा था उन्होंने, कौन सा है वो सिंपल सा था, ग्रास को डियर, डियर को ह्यूमन, तो ऐसा क्वेश्चन कुछ था, बहुत ही एक सिंपल क्वेश्चन था। क्वेश्चन SSB पे कोई भरोसा नहीं है कहाँ से पूछेगा, लेकिन हम इसको डीपली अच्छे से पढ़ेंगे इस टॉपिक को, फिर हम इस पे एमसीक्यू सेशंस आपके लिए लाएंगे। सो, बिना टाइम वेस्ट के डायरेक्ट आते हैं। सो, वहाँ तक हमने कंप्लीट किया था। आज हम Biodiversity के बारे में पढ़ेंगे। Biodiversity होता क्या है। सो, जो टर्म Biodiversity है, बायो मीन्स लाइफ, बायो का मतलब होता है life and diversity means form. तो different forms of life, different forms of life, चाहे वो हमारे पास एक्वेटिक हो, टेरेस्ट्रियल हो, मैरीन हो, कोई भी हमारे पास डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ लाइफ होते हैं, उसे हम Biodiversity बोलते हैं। देखो, biological diversity of all the terrestrial life form, aquatic life form, marine life form in their natural habitats is called biodiversity. चाहे वो पानी में कोई चीज़ें, जानदार चीज़ें रह, रह, रह रही हो, चाहे वो बायोटिक हमारे पास लिविंग हो, टेरेस्ट्रियल लैंड पे हो कोई, या मैरीन समुंदर के अंदर हो, तो ये सारे जो होते हैं डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ लाइफ होते हैं, तो इसे हम Biodiversity बोलते हैं। अब देखो Biodiversity बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ से क्वेश्चन ऐसे फ्रेम करेगा एग्जामिनर आपको कि जो टर्म Biodiversity थी उसे देने वाले का नाम क्या था। तो term Biodiversity was given by an ecologist, उस इकोलॉजिस्ट का नाम था वाल्टर जी रोजन 1986। तो इसने सबसे पहले इस टर्म को दिया था, तो उसका नाम क्या था, वाल्टर जी रोजन। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना, ऐसे ही क्वेश्चन फ्रेम किए जाते हैं। And term popularised by ecologist, इस टर्म को ज़्यादा से ज़्यादा पॉपुलर किसने किया, ई ओ विल्सन उसका नाम था, जिसने इसको ज़्यादा से ज़्यादा पॉपुलराइज, पॉपुलराइज किया। सो ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं, ऐसे आप इसको यहाँ से क्वेश्चन ऐसे बनते हैं। उसके बाद एक इकोलॉजिस्ट आए, उनका नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना। वो इकोलॉजिस्ट कौन से थे, Thomas E Lovejoy. Use the term biological diversity 1980। इन्होंने एक टर्म का इस्तेमाल किया बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी 1980, इनका नाम था थॉमस ई लवजॉय। तो तीनों के नाम याद रखना, टर्म किसने दी, पॉपुलराइज किसने किया, एंड बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी 1980 टर्म जो थी ये किसने दी, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब नेक्स्ट हम देखते हैं आगे।
सो, उसके बाद क्या हुआ? As per the United National Environment Programme, biological diversity is the totality of genes, species, ecosystem in an area. एक एरिया के अंदर हम टोटल जीन्स की बात करें, चाहे वो स्पीशीज़ की बात करें, पूरे इकोसिस्टम की बात करें, उसे हम डाइवर्सिटी बोलते हैं। अब तीन एलिमेंट्स होते हैं डाइवर्सिटी के अंदर। Biodiversity में आपको तीन एलिमेंट्स मिलेंगे, जीन्स, स्पीशीज़ एंड इकोसिस्टम। तो these are the three elements of biodiversity. तो ये तीन एलिमेंट्स मिलके आपको डाइवर्सिटी, Biodiversity बनती है। तीनों एलिमेंट्स याद रखना, तीनों एलिमेंट्स के बारे में हम पढ़ेंगे। देखो सबसे पहले देखेंगे लेवल्स, the type of Biodiversity। देखो एक Biodiversity होती है जो हम जेनेटिक डाइवर्सिटी जिसे बोलते हैं, जेनेटिक डाइवर्सिटी। जेनेटिक का मतलब होता है वो Biodiversity जो जीन्स पे बेस्ड होगी, जो किस पे बेस्ड होगी? जीन्स पे, known as biodiversity of genes. जहां पे हम जीन्स के बारे में पढ़ेंगे, that's called as different types of genes, तो वहां पे उसे हम जेनेटिक डाइवर्सिटी बोलते हैं। Refers to the variety of genes within the same species. एक ही स्पीशी के अंदर डिफरेंट टाइप्स ऑफ जीन्स के बारे में पढ़ना, उसे भी हम Biodiversity बोलते हैं। Number in the type of genes, किस किस्म के जीन्स हैं, उनका नंबर कितना है। जैसे डाइवर्सिटी बिटवीन होमोसैपियंस, हम में भी डिफरेंट टाइप्स ऑफ जीन्स पाए जाते हैं। होमोसैपियंस जो ह्यूमन बींग्स हैं, यहाँ पे भी आप देखो, देखोगे तो ये चीज़ें होती हैं, डाइवर्सिटी है होमोसैपियंस के बीच में भी। तो उसके बाद आती है हमारे पास स्पीशी डाइवर्सिटी, जहाँ पे different types of species you can get, आपको डिफरेंट टाइप ऑफ स्पीशीज मिलेंगी। जैसे refers to the variety of species in a region, एक ही रीजन के अंदर आपको मुख्तलिफ किस्म की स्पीशीज मिलेंगी। The simplest measure of the species diversity is the species richness, which refers to the number of the species per unit area. Species richness का मतलब है एक यूनिट एरिया में कितनी स्पीशीज रह रही हैं, उसे हम स्पीशी रिचनेस बोलते हैं। यानी स्पीशी की डाइवर्सिटी है, एक ही एरिया में देखोगे मुख्तलिफ किस्म की स्पीशीज आपको मिलेंगी, that's we call it species diversity. Different forms of species you will get. Next हमारे पास आता है, हम देखेंगे स्पीशी इवननेस क्या होती है, स्पीशी इक्विटेबिलिटी क्या होती है। देखो स्पीशी इवननेस का मतलब होता है refers to the relative abundance of individual of different species in an area. एक एरिया पे मुख्तलिफ किस्म की स्पीशीज आपको मिलेंगी। एक डायग्राम से मैं आपको समझाता हूँ इस चीज़ को। देखो स्पीशी इवननेस क्या होती है आपके पास, एक यूनिट एरिया हमारे पास है, ये एक रेक्टेंगल में एक यूनिट एरिया है, यहाँ पे स्पीशी आपको A C B B A C, इसी तरह से हमारे पास एक और एरिया है सेकंड, यहाँ पे स्पीशीज देख लो आप, मानो A B C A A A. Sample area जो फर्स्ट हमारे पास एक सैंपल एरिया है हैज ग्रेटर स्पीशी इवननेस, यहाँ पे इवननेस आपको ज़्यादा मिल रही है, क्यों? ए दो बार है, सी दो बार है, बी दो बार है, यानी स्पीशी की इवननेस बहुत ज़्यादा है। इसी एज कंपेयर टू अगर ये वाला एरिया देखेंगे, यहाँ पे सपोज हमारे पास ए की चार स्पीशीज़ हैं, एक दो तीन चार, बी एक ही है, सी एक है, तो यहाँ पे अनइवननेस है, यहाँ पे इवननेस नहीं है। इस एरिया में इवननेस, यहाँ पे इवननेस नहीं है। इसी को हम बोलते हैं स्पीशी इवननेस एंड अनइवननेस। तो एक डायग्राम में आपको समझ आई होगी ये चीज़। उसके बाद देखेंगे हम इकोलॉजिकल इकोसिस्टम या कम्युनिटी डाइवर्सिटी जिसे बोलते हैं, ये क्या होती है। कम्युनिटी और इकोसिस्टम डाइवर्सिटी क्या होती है, देखो सिंपल सी बात, refers to the diversity of biological communities और इकोसिस्टम लाइक जैसे फॉरेस्ट इकोसिस्टम हमारे पास, ग्रासलैंड इकोसिस्टम आपके पास है, डेजर्ट्स हैं, कोरल रीफ्स हैं, अच्छा है इन एन एरिया, ये डिफरेंट टाइप्स ऑफ इकोसिस्टम्स आपको मिलते हैं। इसे हम बोलते हैं कम्युनिटी डाइवर्सिटी और इकोसिस्टम डाइवर्सिटी। यानी आपको लैंड इकोसिस्टम पे देखोगे तो डिफरेंट टाइप्स ऑफ आपको एनिमल्स मिलेंगे, डिफरेंट टाइप्स ऑफ ऑर्गेनिज्म मिलेंगे। इसी तरह फॉरेस्ट के अंदर different types of species you can get. इसी तरह ग्रासलैंड इकोसिस्टम होगा, वहाँ पे आपको मुख्तलिफ किस्म के जो होंगे वो ऑर्गेनिजम्स मिलेंगे, इंसेक्ट्स मिलेंगे, एनिमल्स मिलेंगे, प्लांट्स मिलेंगे, एक डाइवर्सिटी ऑफ फॉर्म होगा वहाँ पे। तो this is called as ecosystem और कम्युनिटी डाइवर्सिटी। नेक्स्ट हमारे पास है मैग्नीट्यूड ऑफ Biodiversity. हम इस Biodiversity का मैग्नीट्यूड क्या होता है, यानी मैग्नीट्यूड क्या है इसका। As per the IUCN, International Union Conservation of Nature and Natural Resources, इसके accordingly total number of known species on the planet, कि जिन स्पीशीज को हम अभी तक जानते हैं वो स्पीशीज अर्थ पे कितनी है, 1.5 मिलियन अप्रोक्सीमेटली इतनी स्पीशीज है अकॉर्डिंग टू IUCN, ये बोल रहा है IUCN। As per some of the other scientific studies, और साइंटिफिक स्टडीज से ये पता चलता है कि it varies between 1.7 to 1.8 millions, यानी इनका नंबर वेरी कर रहा है 1.7 टू 1.8 मिलियंस। तो डिफरेंट सोर्सेज से डिफरेंट इनकी नंबर को ये बता रहे हैं कि इतना इतना नंबर है। The number of, the number is only 15% of the actual number of the species on the planet. जो आपके प्लेनेट पे टोटल स्पीशीज है ना, 100% स्पीशीज सपोज मान के चलते हैं इस प्लेनेट पे हैं, सिर्फ 15% ही स्पीशीज जो है उनका नंबर हमें पता चला है, बाकी अभी अननोन है। ये चीज़ याद रखना। Total number of species on the earth, earth पे जो टोटल नंबर ऑफ स्पीशीज वो वेरीज फ्रॉम 5 टू 5 टू 50 मिलियंस। तो डिफरेंट सोर्सेज से डिफरेंट डेटा है कि वेरी कर रही है, इतना हो सकता है, इतना ही अप्रोक्सीमेशन है सारा। तो उसके बाद नेक्स्ट हम मेजरमेंट ऑफ Biodiversity, तो Biodiversity को कैसे मेजर करेंगे, इसका कॉन्सेप्ट सबसे पहले आर एच विटेकर ने दिया था। ये एक इकोलॉजिस्ट था, याद रखना। इन्होंने सबसे पहले एक स्कीम बताई जिससे हम बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी को मेजर कर सकते हैं। सो हम देखते हैं आगे इन्होंने क्या बोला, किस तरह से करेंगे।
देखो इनका जो कॉन्सेप्ट था बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी को मेजर करने का, इन्होंने बोला as per the Whittaker, R H Whittaker ने कहा Biodiversity को हम मेजर कर सकते हैं तीन तरीकों से। हमारे पास थ्री वेज हैं जिससे हम Biodiversity को मेजर कर सकते हैं। सबसे पहले इन्होंने कहा अल्फा डाइवर्सिटी, फिर उन्होंने कहा ए, दूसरा था beta diversity and third one was gamma diversity. तीनों डाइवर्सिटीज जो थे इससे हम Biodiversity की मेजरमेंट कर सकते हैं। ये जो आर एच विटेकर ने बोले थे तीन तरीके। अब तीनों को अलग-अलग करके पढ़ेंगे, यहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं एग्जाम में, सो इसको अच्छे से पढ़ते हैं, ठीक है ना। Alpha diversity, total number of species in a region, community और इकोसिस्टम। एक रीजन के अंदर टोटल स्पीशीज कितनी है, या एक कम्युनिटी के अंदर कितनी है, या एक इकोसिस्टम, सपोज फॉरेस्ट इकोसिस्टम है उसके अंदर कितनी स्पीशीज है, टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम है वहां कितनी है, एक्वेटिक है वहां कितनी है। टोटल स्पीशी का नंबर जो होता है ना वो बोलते हैं हम alpha diversity. Refer to species richness, जिसको हम बोलते हैं स्पीशी रिचनेस, कितनी स्पीशीज एक यूनिट एरिया में, एक इकोसिस्टम में, एक कम्युनिटी के अंदर। ऑल्सो नोन एज, इसे दूसरे नाम से जानते हैं natural within community diversity, यानी कम्युनिटी के अंदर देखते हैं कितनी डाइवर्सिटी है, यानी natural within community diversity बोलते हैं अल्फा डाइवर्सिटी को। उसके बाद इसको हम डायग्राम, डायग्राम के हिसाब से भी देखेंगे। बीटा डाइवर्सिटी क्या होती है? Refers to the diversity of the species between the two communities. वो थी विद इन कम्युनिटी, ये दो कम्युनिटी के बीच में देखेंगे कितनी डाइवर्सिटी है, उसे हम बीटा डाइवर्सिटी बोलते हैं। It is obtained by comparing the total number of species unique to each of the community. हम देखेंगे हमारे पास दो कम्युनिटीज हैं, मान के चलो आपके पास एक कम्युनिटी ए है, दूसरी कम्युनिटी बी है, इन दोनों में यूनिक स्पीशीज कौन सी हैं, वही हमारे पास होती है बीटा डाइवर्सिटी। सपोज इसके अंदर हमारे पास है one two three four five six, इसके अंदर है four five six seven eight nine, four five six and four five six, ये दोनों कम्युनिटीज के अंदर कॉमन है। ये हमें यहाँ पे नहीं लेना है, हमें लेना है इसके अंदर उसके अंदर यूनिक कौन से हैं, one two three seven eight nine, ये यहाँ पे है, ये यहाँ पे नहीं है। सो हमारे पास one two three seven eight nine जो है ये बीटा डाइवर्सिटी में आएंगी, ये यूनिक यहाँ पे क्या आएंगी, कम्युनिटी स्पीशीज आएंगी, ठीक है ना। इसे बोलते हैं हम यूनिक स्पीशी या बीटा डाइवर्सिटी। समझ आ गई बीटा कौन सी होती है। और, और हाँ, इसी डाइवर्सिटी को दूसरे नाम से जाना जाता है, इसको बोलते हैं हम बिटवीन कम्युनिटी डाइवर्सिटी। वो जो थी अल्फा वो थी within community and we call it as between community diversity. तो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन यहां से एग्जामिनर फ्रेम करेगा आपको। सो नेक्स्ट हमारे पास है थर्ड वन जो है वो है gamma diversity. In gamma diversity it's a combination of alpha and beta, दोनों की कॉम्बिनेशन को हम गामा डाइवर्सिटी बोलते हैं, दोनों के मिक्सअप को।
सो, हमारे पास refers to the total और the overall diversity in a landscape. एक लैंडस्केप के अंदर टोटल या ओवरऑल डाइवर्सिटी जो होती है उसमें बीटा गामा दोनों की कॉम्बिनेशन, बीटा और अल्फा की, तो उसे हम गामा डाइवर्सिटी बोलते हैं। Landscape will consist of different ecosystems, इसमें मुख्तलिफ इकोसिस्टम्स होते हैं, and because and therefore different biological communities और मुख्तलिफ बायोलॉजिकल कम्युनिटीज़ आपको वहाँ पे मिलेंगी। तो ये थी हमारे पास गामा डाइवर्सिटी। नेक्स्ट हमारे पास है सिग्निफिकेंस ऑफ Biodiversity। अब आपको बताना है कि इंपॉर्टेंस क्या है Biodiversity की। तो इंपॉर्टेंस देखेंगे Biodiversity की वो क्या है। Underpins all the ecosystem services form a basis of the ecosystem services. आपको डिफरेंट इकोसिस्टम सर्विसेज जो होती हैं वो Biodiversity से मिलती हैं। देखेंगे कौन कौन सी। देखो सबसे पहले हम बात करेंगे प्रोविजन सर्विसेज क्या होता है। देखो इकोसिस्टम या Biodiversity का आपको फूड मिलती है, फाइबर्स मिलते हैं, फ्यूल वुड मिलती है, agriculture extra we can get from the Biodiversity। Pharmaceutical compounds जिसमें आपको दवाइयाँ वगैरह जो होती हैं फिफ्टी परसेंट जो होती हैं वो कहाँ से आती हैं, वो Biodiversity से आती हैं। इसी तरह से आपको रेगुलेटिंग सर्विसेज होती हैं जैसे, अ, क्लाइमेट रेगुलेशन, जैसे forest absorb carbon dioxide, that's forest और this carbon sink, this is called carbon sequestration. बहुत इंपॉर्टेंट है कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन। जो फॉरेस्ट होते हैं ना हमारे, उन्हें हम बोलते हैं कार्बन सिंक बोलते हैं, यानी वो पूरा कार्बन डाइऑक्साइड अपने आप में एब्जॉर्ब करते हैं। तो इसी उस एब्जॉर्ब करने को बोलते हैं कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन। कभी ये पूछ सकता है कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन क्या होता है, तो सबसे ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड हमारी अर्थ पे कौन एब्जॉर्ब करते हैं, वो करते हैं forest. More than thousand billion tons of the carbon is stored in the forest, यानी हजार बिलियन टन से ज़्यादा कार्बन, कार्बन जो होता है वो कहाँ पे स्टोर्ड होता है, वो फॉरेस्ट के अंदर स्टोर होता है। तो फॉरेस्ट क्या होता है, ये हमारे पास एक इकोसिस्टम है। सपोर्टिंग सर्विस क्या होती हैं हमें जो, अ, Biodiversity से मिलती हैं, जैसे, अ, पॉलिनेशन बाय द इंसेक्ट्स। तो डिफरेंट इंसेक्ट्स जो होते हैं वो पॉलिनेशन करते हैं, तो उन, उनका एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। जो इंसेक्ट से, अ, पॉलिनेशन होती है उसे एंटीमोफिली बोलते हैं। इसी तरह बर्ड्स भी पॉलिनेशन करते हैं वहाँ पे, इनका भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले होता है किसमें, Biodiversity में। तो ये आपको याद रखना है। इसी तरह बर्ड से जो, अ, पॉलिनेशन होती है उसको हम बोलते हैं ऑर्निथोफिली बोलते हैं। इसी तरह से स्टडी अबाउट ऑर्निथोफोलॉजी बोलते हैं। ये चीज़ें याद रखनी है, ऐसे क्वेश्चंस एग्जामिनर फ्रेम करता है। कल्चरल सर्विस क्या होती हैं, आपको Biodiversity में इको टूरिज्म होता है हमारे पास, डिफरेंट पार्क्स होती हैं, डिफरेंट टूरिस्ट प्लेसेस होती हैं, मेंटेनिंग द इकोलॉजिकल स्टेबिलिटी को कायम रखना, ये इसका इंपॉर्टेंस होती है। उसके बाद हम देखेंगे Biodiversity जो होती है इसका एक क्रूशियल रोल होता है फूड वेब जो होता है नेचर में, फूड वेब को मेंटेन करना एक बहुत बड़ी बात होती है। देखो क्या होता है, कि जो हमारे पास अगर हायर Biodiversity होगी, अगर ज़्यादा Biodiversity होगी तो हमारा फूड चेन जो होगा वो कॉम्प्लेक्स फूड चेन बनेगा। जब फूड कॉम्प्लेक्स बनेगा तो सर्वाइवल जो चांसेस होंगे, अब सर्वाइवल ऑफ द स्पीशी के जो चांसेस होंगे वो बढ़ जाएंगे ज़्यादा से ज़्यादा, उतनी ज़्यादा स्टेबिलिटी आ जाएगी उस फूड चेन में, उस फूड वेब में। तो ये चीज़ है कि जितनी Biodiversity ज़्यादा होगी उतना स्टेबल फूड चेन होगा, उतना हमारा फूड वेब जो होगा उसमें भी उतनी ज़्यादा स्टेबिलिटी होगी। तो इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है Biodiversity का। नेक्स्ट हमारे पास लॉस ऑफ Biodiversity, यानी Biodiversity में लॉस कैसे हो रहा है, किन चीज़ों से हमारी Biodiversity लॉस हो रही है, रीज़न क्या है हमारे पास। देखो सबसे पहले नेचुरल एक्सटेंशन हुआ, नेचुरल एक्सटेंशन हुआ, इसकी rate of natural extinction is about 0.1 to 1 species extinction per million species in year. एक ईयर में मिलियन स्पीशी में एक 0.1 और या 1 स्पीशी एक्सटिंक्ट हो रही है। ये रेट तो बहुत स्लो है, ये नेचुरली हो रही है, वेरी स्लो रेट है ये। लेकिन मेजर बड़े या मास एक्सटिंक्शन हुए, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। This happens due to the some catastrophic events. जैसे कोई जंगल था, कोई फॉरेस्ट था, उसमें आग लगी, वो पूरा जंगल ही जल गया, तो ये एक बहुत बड़ा एक्सटेंशन हो सकता है हमारे पास। ड्राफ्ट आया, किसी जगह कहत आ गया तो उससे ख़त्म होगी वो जगह, ये मास एक्सटेंशन होते हैं। एंथ्रोपोजेनिक एक्टिविटीज़ जो होती है, एंथ्रोपोजेनिक एक्सटेंशन, जहाँ पे ह्यूमन की इन्वॉल्वमेंट होती है, इंसान खुद ऐसी एक्टिविटीज़ करता है कि जिससे उसका इकोसिस्टम बर्बाद हो जाता है, जिससे उसका बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी जो होती है वो बर्बाद हो जाती है, वो ह्यूमन एक्टिविटीज़ हैं। जैसे हम क्या करते हैं, हम जंगल में जाएंगे, लकड़ी वहाँ से लाएंगे, यानी हम डिफॉरेस्टेशन कर रहे हैं, उससे वहाँ के जो एनिमल्स वहाँ पे रह रहे हैं, वाइल्ड एनिमल्स, उनका हैबिटेट डिस्टर्ब हो रहा है, ये चीज़ें होंगी तो उससे क्या होगा, पूरे इकोसिस्टम पे असर पड़ता है। इस तरह से एक्सटेंशन हो रही हैं caused by the human activities. Rate of extinction जो है वो 1000 times more than that of natural. ये नेचुरल से हज़ार गुना ज़्यादा कौन सी हो रही है, जो हम खुद कर रहे हैं, जो हमारी वजह से हो रही है, इंडस्ट्रीज बन रही हैं, हम डिफरेंट, अ, लेवल पे जो मास, अ, डिफॉरेस्टेशन कर रहे हैं, तो इस चीज़ों से ये हमारी, अ, जो है Biodiversity लॉस हो रही है। नेक्स्ट हमारे पास है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना, आज तक हमारी अर्थ पे 5 टाइम्स मास एक्सटेंशंस हुई हैं पहले, और now we are leading to towards the sixth mass extinction. अब हम छठे मास एक्सटेंशन की तरफ बढ़ रहे हैं, तो बहुत बड़ा ये कंसर्न है। साइंटिस्ट ये कह रहे हैं इसको ट्रिपल स्टार में रखना, now we are heading towards the six mass extinction, इससे पहले 5 हो चुके हैं। सो ये चीज़ें याद रखनी है आपको, बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद, अ, लिविंग प्लैनेट रिपोर्ट जो आई, उस, उस प्लैनेट के, अ, उस रिपोर्ट में ये चीज़ पब्लिश की गई कि वाइल्ड लाइफ, वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड जो है वो इस रिपोर्ट को पब्लिश करता है। इस रिपोर्ट में ये चीज़ बोली गई, as per this report the planet rate of the extinction is about hundred to thousand species जो हो रही है पर टेन थाउजेंड स्पीशीज इन ए हंड्रेड ईयर्स। इन्होंने कहा सौ से हज़ार स्पीशीज जो हो रही है वो दस हज़ार स्पीशी पे क्या हो रही है, एक्सटिंक्ट हो रही है सौ सालों में। ये किन की रिपोर्ट थी? लिविंग प्लैनेट रिपोर्ट, और उसे कौन पब्लिश करता है? World wild life fund. तो नेक्स्ट हमारे पास है लिविंग प्लैनेट इंडेक्स क्या है। देखो लिविंग प्लैनेट इंडेक्स जो है which measures the biodiversity abundance level has been showing a persistent downward trend. जो हमारे पास Biodiversity अबंडेंस है वो आहिस्ता आहिस्ता एक डाउनवर्ड ट्रेंड दिखा रहा है। कौन? ये लिविंग प्लैनेट इंडेक्स बोल रहा है। इनकी रिपोर्ट जो थी। On an average, species population has been declined by 58% between 1970 to 2012. 1970 से लेकर 2012 तक 58% डिक्लाइन आपको देखने को मिलेगा स्पीशीज में। ये चीज़ मॉनिटर की गई है एवरेज लेवल पे। ट्रॉपिकल फॉरेस्ट में देयर हैज़ बीन ए, वहाँ पे आपको 40% जो है वो ओवरऑल डिक्लाइन मिलेगा इन स्पीशी बिटवीन 1970 से 2009 तक। इतनी स्पीशीज आपको वहाँ पे डिक्लाइन देखने को मिला, कहाँ पे? ट्रॉपिकल फॉरेस्ट के अंदर। अब रीज़न क्या थे जिस वजह से Biodiversity के अंदर ये चीज़ें हुई, लॉस हुआ, क्या चीज़ हुई? तो लॉस के एक रीज़न हमारे पास है। For the first, first and the foremost reason, habitual loss. Fragmentation, that is decline in the area of the habitat and decline in the quality of habitat. जब क्वालिटी आपका हैबिटेट डिस्टर्ब हो गया तो उससे आपको वहां पे लॉस देखने को मिलेगा। जब एग्रीकल्चर एक्टिविटीज बढ़ गई, हमने फॉरेस्ट को काटा, एग्रीकल्चर एक्टिविटीज बढ़ाई, तो सबसे बड़ा एक रीजन ये भी था कि Biodiversity में काफ़ी ज़्यादा लॉस देखने को मिला। Urbanization, infrastructures, projects, roads, railways etcetera, हमने रेलवेज प्रोजेक्ट्स बनाए, रोड्स बनाई, डिफरेंट इंफ्रास्ट्रक्चर, इंडस्ट्रियलाइजेशन, तो इससे ये क्या क्या चीज़ हुई? इससे हम दिन ब दिन जो थी वो हम जंगल काटते गए, तो इस चीज़ों से, इन चीज़ों से डिफरेंट प्रोजेक्ट्स बनाते गए, हमने खुद जो था नेचुरल हैबिटेट जो था वो डिस्टर्ब कर दिया पूरा। तो एक उससे क्या हुआ, हमारी जो Biodiversity थी उसमें लॉस देखने को मिला। उसके बाद As per the Living Report 2016, there has been 30% decline in the wetlands in the last 40 year. पिछले 40 सालों में 30% वेटलैंड में आपको वहाँ पे डिक्लाइन देखने को मिला। इसी तरह से ट्रॉपिकल फॉरेस्ट में 50% डिक्लाइन देखने को मिला। ये चीज़ें हमें रिपोर्ट्स वहाँ से आई, लिविंग प्लेनेट रिपोर्ट जो थी उनकी रिपोर्ट जो थी उसमें इन्होंने ये चीज़ बोली। तो ये चीज़ें हुई, कौन जिम्मेदार था? We are themselves responsible for this. Species exploitation, which can be in the form of hunting our harvesting of the fishes. जैसे हम कोई चीज़ हंटिंग पे गए तो उससे कोई स्पीशीज एक्सटिंक्ट हो गई, जब उनकी ज़्यादा मास हंटिंग की गई, हार्वेस्टिंग की गई फिशेस की, तो हम खुद ब खुद सब चीज़ों को एक्सप्लॉइट कर रहे हैं। सो नेक्स्ट, उसके बाद बात करें तो आईयूसीएन ने कहा 10 से 30 percent of the mammals across the worlds are threatened because of the hunting. यानी 10 से 30 परसेंट मैमल्स जो वर्ल्ड के हैं according to International Union for Conservation of Natural Resources, उन्होंने कहा, इस जो ऑर्गेनाइजेशन ने इसने कहा कि 10 से 30 परसेंट जो मैमल्स हैं वर्ल्ड में वो उनमें भी क्या हो रहा है, वो थ्रेटन्ड हो रहे हैं बिकॉज ऑफ हंटिंग। जब उनकी ज़्यादा हंटिंग की जाएगी वो भी एक्सटिंक्ट हो जाएंगे, एक दिन आएगा। एक बोर्ड का नाम सुना होगा, यहाँ से क्वेश्चन पूछेगा आपको एग्जामिनर, उस बोर्ड का नाम है डोडो बोर्ड। उसकी एक्सटिंक्शन हो गया, वो बोर्ड आज नहीं है, वो एक्सटिंक्ट हो गया बिकॉज ऑफ ओवर हार्वेस्टिंग। जब उसको ज़्यादा से ज़्यादा हार्वेस्ट किया गया, ज़्यादा से ज़्यादा, तो उस बोर्ड की मास एक्सटिंक्शन होगी और वो इस दुनिया से ख़त्म हो गया। ऑयल स्पिल्स का नाम सुना होगा आपने। ऑयल स्पिल क्या होती है? एक पेट्रोलियम लेयर बन जाती है on the marine surface called oil slicks. समुद्र की सतह पे ऑयल की वो लेयर बन जाना, उससे क्या होता है, उससे ये होता है कि सनलाइट जो होती है वो सनलाइट या ऑक्सीजन जो होता है वो मैरीन सिस्टम के अंदर एंटर नहीं हो पा जाता है, और जिससे वहाँ पे सफोकेशन होती है और जितनी भी वहाँ पे अंदर डाइवर्सिटी होगी, मैरीन डाइवर्सिटी, वो उसको काफ़ी ज़्यादा लॉस होता है। वहाँ पे फिशेज, मछलियाँ वगैरह या जो भी एक्वेटिक लाइफ है उस पर उसका असर पड़ता है, वहाँ पे उनकी यानी वहाँ पे डेथ हो जाती है उनकी, उसे बोलते हैं ऑयल स्पिल्स। याद रखना, एक लेयर बन जाती है ऊपर किसके, वाटर जो मैरीन इकोसिस्टम होता है समुद्र की सतह पे उसकी, और उससे ऑक्सीजन और सनलाइट अंदर नहीं जाती, सफोकेशन होती है और उससे ये चीज़ होती है। उसके बाद नेक्स्ट आपने नाम सुना होगा introduction of an alien species. Alien species का नाम सुना होगा। वो स्पीशी होती है जो एक नेटिव एरिया की नहीं होती है, बल्कि हमने किसी और जगह से वो लाई होती है और उससे भी काफ़ी ज़्यादा असर पड़ता है। जैसे हम जे एंड के से बिलोंग करते हैं, हम कोई अमेरिकन स्पीशी यहाँ पे लाएंगे, वो एक एलियन स्पीशी होगी फॉर अस, तो that's called an alien species which is not native to an region and grows rapidly and start threatening native species. वो स्पीशी जब यहाँ पे लाएंगे उससे यहाँ की स्पीशीज पे काफ़ी असर पड़ेगा और वो स्पीशीज यहाँ पे डेड हो जाएंगी, यानी उन पे उनकी पॉपुलेशन डिक्लाइन हो जाएगी, तो वो होती है एलियन स्पीशी, उससे भी काफ़ी ज़्यादा असर पड़ सकता है। जैसे वाटर हाइसिंथ इसकी एग्जाम्पल आपको alien species, that's called an alien species. अब की स्टोन स्पीशीज क्या होती है? देखो, की स्टोन स्पीशीज क्या होती हैं, ये वो स्पीशीज होती हैं जो पूरे इकोसिस्टम को डिफाइन करती हैं। थोड़ा सा भी चेंज आया तो इनकी वजह से हमें पता चल जाता है कि इकोसिस्टम में क्या चीज़ हो रही है। These are the species whose impact on the ecosystem is much more influential than would be expected from their number. इनका impact ecosystem पे बहुत ज़्यादा होता है। अगर थोड़ी सी भी चेंज आएगी ना ENVIRONMENT में कुछ भी, तो इनका, इनका, इनमें बहुत जल्दी चेंज आ जाती है, इनसे हमें पता चल जाता है कि ये चीज़ हो रही है। यानी कि स्टोन स्पीशीज डिसअपेयर, अगर अचानक से ये गायब हो जाएंगी, it could result in the extinction of other. इससे क्या होगा, दूसरी स्पीशीज जो होंगी वो एक्सटेंड हो सकती हैं इनकी वजह से। तो ये याद रखना है, इन्हें हम बोलते हैं कीस्टोन स्पीशीज।
और लास्ट वन है हमारे पास इंडिकेटर स्पीशीज। इंडिकेटर क्या होती हैं? These are quite sensitive, ये बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती हैं to the ecosystem. Change in the ecosystem are almost indi immediate affected by the any change to the ecosystem. अगर इकोसिस्टम के अंदर कोई भी चेंज आती है तो ये हमें इंडिकेशन दे जाती है, दे देती है पहले ही, क्योंकि बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती है, अर्ली वार्निंग दे देती है हमें, पहले ही हमें वार्न कर देती है कि ये होने वाला है। ये बहुत इंपॉर्टेंट स्पीशीज़ है, hence these serve as an early warming warning system के तौर पर काम करती हैं of the problems which are existing in the ecosystem which may eventually affect the other species as well as. तो इनसे दूसरी स्पीशीज काफ़ी ज़्यादा अफेक्ट होती हैं। अब इंडिकेटर स्पीशीज कौन कौन सी है, नाम याद रखना, जिनसे हमें ये जैसे लाइक बायोलॉजिकल स्मोक अलार्म्स के तौर पे ये काम करती हैं। यानी कोराल लीफ, कोराल्स का नाम आपने सुना होगा, मैरीन इकोसिस्टम में पाए जाते हैं, ये इंडिकेटर स्पीशीज़ हैं। लाइकेंस का नाम सुना होगा, बहुत इंपॉर्टेंट हैं, यानी एयर पोल्यूशन होगी या एसिड रेन होगी तो उसको काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं। लाइकेंस क्या होती है? Association of fungi and algae, उसी को वो लाइकेंस बोलते हैं। और उसके बाद सक्सेशन में सबसे पहले यही लाइकन्स आती हैं। फ्रॉग का नाम सुना होगा, अचानक से फ्रॉग में डिफॉर्मिटीज उसकी बॉडी स्ट्रक्चर में, उससे हमें पता चलता है कि इकोसिस्टम के अंदर क्या होने वाला है। ये पहले ही हमें अलार्म कर देती हैं कि ये ये चीज़ें होने वाली हैं। तो ये थी हमारे पास आ, कौन सी स्पीशीज़, एंडेमिक स्पीशीज़। तो आज क्लास को यहीं पे हम ख़त्म करते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में जो होगा इसे कंटिन्यू करेंगे आगे और कोशिश करेंगे कि इकोलॉजी एंड Biodiversity का टॉपिक जल्दी कंप्लीट हो जाए और उसके बाद बाकी टॉपिक्स जो होंगे उन पे भी हमारे वीडियोस आएंगे और उसके बाद फिर हम एमसीक्यू सेशंस जो होंगे टॉपिक वाइज लाएंगे ताकि आपको चीज़ें क्लियर हों और एक चीज़ें समझ आएँ। सो भी जो भी इस चैनल पे नया है, फर्स्ट टाइम देख रहे हैं इस चैनल को, उस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले और आ, हमारे Telegram channel को ज्वाइन करने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हो। सो मिलते हैं कल। ओके, अल्लाह हाफिज़, थैंक यू।